सूरत में हमारा कैम्प चल रहा था 1993-4 में पहली बार मैंने कैम्प लगाय थे वहाँ और उसके बाद फिर लगाता रहे यात्रा चलती रही सूरत की बाद पुरी देश में योग शीविर चले लौखों करोडों लोगों ने फिर उसमें धीरी-धीरी भागिदारी की योग का पूरा जनान दूलन देश में खड़ा हो गया सूरत में जब हम थे तब एक भाई वहाँ बावासिर की दवाई देते थे अपने पता किया कि भाई देते क्या अब कुस मंतर पढ़ें लोगों को बता के ना दें और कुस ऐसे एक दो चीनी के दाने उसमें डाल दें दूद में और कहें कि दूद पिलो ठीक हो जाएगा तो एक विक्ति ने बहुत चेष्टा करके पता लगाए कि यह जो एक कब दूद पिलाते हैं उसमें निम्बू नी चोड़के पिलाते हैं वह निम्बू का प्रयोग आम बताया औ और लाखो लोगों की बवा से ठीक ही मैं पहले शिवर्म पूछता था कितने लोगों ने निम्बू पिया और इससे बवा से ठीक होगी तो संकुड़ों हार तोड़ते थे कि सामजी तीन दिन पिया तीन इसे मैं कहता हूं मैं एक जमाम साथ दिन खाली पेट एक कप दूद में निम्बू निचोड करके अब इसमें मैंने तो ठंडे दूद में पिलाया पुझे आचारी जी कहते हैं थोड़ा सा गुनगुना दूद हो तो जो जिसको अनुकूलता हो बैं दोनों करके देख ले ना तो हमने तो ऐसा देखा कि या तो धार सर्दियों में तो थाले में डालो खंडा हो जाता है तो एक कप दूद में एक निम्बून निचोड़ा और तुरंत पी गए खाली पीट तीन से साथ दिन में बावासी ठीक हो जाती है 100% एक नागदोन एक पोधा होता है यहां पर भी अभी तो नहीं खड़ा हुआ है सब देगा रहता है उसमें दूद निकलता है तुड़ा आपका परीचे खरवा देंगे नागदोन दिखा देंगे तीन से साथ पत्ते तीन पांच साथ पत्ते उसके खा लिए तीन दिन में बावसी ठीक पहले दिन से ब्लेडिंग बंद जब हम गुरकुल में पढ़ा करते थे तब मेरा एक सहफाठी था सत्यदेव जी तो उन्होंने भी प्रियोग हजारों लोगों को करवाया फिर मैंने अपने शिवरों में बताया देशी कपूर तो एक तो केमिकल वाला कपूर होता है एक देशी कपूर जोशधी की काम आता है क्योंकि केमिकल वाला तो कपूर 500 रुपए किलो से भी ज्यादा मेंगा होता है इसलिए हमने प्रतंजली पुजा सामगरी में प्योर कपूर भी उपला आपको उपलब्द करवाया है घर जिसको देशी कपूर बोलते हैं भींसेनी कपूर बोलते हैं उसका लगभग कo dal two two चैने के बराबर चोटे बच्यों को तकलिव है तो एक ने तो दो चैनेके बराबर डैले में डाल के डाल करके मैने अपने हाथों से खिलाया लोगों को गय में को काता और उसके अंदर एक शोड़ा ज़आ बना लिया केले इतंना से टुक्ड़ा ले लिया में एक सरThereT चेलते हैं तो एक सरहफेन होता है ग्ठवा पयन थे गधडम से उसमें घंप is एक कपूर से गहा है एक विसमें दूसरे ट्रख खड़ा किया और उसमें यह कपूर भर कर कंर उसको निगल महने जीव को ने लगा तो आज मे में कपूर देते थे तीन दिर में मैं एक्जिमम लोगों की बवासरी के समस्य दूर हो जाते थे